मस्कार स्वागत है आपका हमारी चनल पर मैं हूँ आपके साथ शिप्राजयनी बाहराश्ट में शिवजेना के सांसाज जंचेहराउत की मुश्कलें अब कई गुना तक बढ़ सकती है टॉलेट खोटाला मानहानी केस में अब मंजगाउं कोट ने शिवजेना के सांसाज जंचेहराउत को समन जारी कर दिया है और कोट में पेश होने के लिए कहा क्या है आपको यह बताते हैं कि बीजेपी नेता क्रीट सुमहिया की पतनी मेधा सुमहिय द्वारा दयार मानहानी माफले में मंजगाउं कोट ने शिवजेना सांसाज संजेहराउत को चार चुलाई को पेश होने के लिए समन जारी किया है और जिस तरीके से यह पूरा माफला साफ ने शिवजेना के सांसाज संजेहराउत ने जिस तरीके की बयानवाजी की जो तम संजर हाउथ प्राइमा फेशी ने मिधा क्रिट सुमहिया के खिलाफ मानहारिक बयान दिये हैं क्या संजर हाउथ की ओर से जो तमाम बयानवाजी की गई है वो सुमहिया फैमली को कही न कहीं उनकी परतिस्ठा को दाउख पर लगाया क्या है कहीं न कहीं उनकी चवी को ठेस पहुंचाने के लिए ये तमाम बयानवाजी की गई हैं कि साफ़तोर पर जो कोट के नियाइधीश है उन्होंने भी माना है और यही वजा है कि इस पूरे माफले में जो मानहानी का माफला संजेर राउत के खिलाब दर्ज किया किया था इस पूरे माफले में अब संजेर राउत को कोट ने समन जारी कर दिया है और चार चुलाई तक उन्हें कोट में पेश होना होगा तो इस पूरे माफले में अब संजेर राउत की मुश्किलें कितनी ज़ादा बर सकती है इसका अ कि इस पुरे हमाखले में उन्हें जेल जलाखों के पीछे पहुचाया जाए लेकिन अब कही न कहीं उल्टा संजह राउत पर ही ये पूरा हमाखला भारी पड़ता दिखाई दे रहा है जिस तरीके से कोट की तमाम टिपणियां इस पुरे हमाखले में साखने आई हैं आपको बतादें शिवसेना नेता संजह राउत को मजिस्ट्रेट ने चार चुलाई तक अब अलत में पेश होने का निर्देश देतिया है और वहीं ये साफतोर पर कहा है कि मानहानी की सामागरी देखते हुए पृथम द्रस्टे में जो इस्तेमाल किये गई शब्द हैं वो दरसल सुमहिया की परतिस्था को थेश पहुँचाते हैं क्यानी जो मेथा सुमहिया पर टिकपणिया की गई है वो कहीं न कहीं उनकी परतिस्था को थेश पहुँचाने का काम किया है उनकी छवी को धुमिल करने का काम किया है ये कोर्ट ने बकायता माना है और यही वज़ा है कि मजिस्ट्रेट पी आई मोकाशी ने राउत को CRPC की धारा 204A के तहट समन चाहिक करके कि अदालत में पेश होने का अखतेश दिया है इस पूरे माखले में जो कोर्ट की तरफ से टिकपने की गई है उसमें मजिस्ट्रेट ने के साफ़तोर पर कहा है कि इन दस्तावेचो और वीडियो क्लिप को रिकोर्ट पर प्रस्तुत किया है और ये देखने में पता चलता है कि आरोपी ने यहीं संजेह राउत ने शिकायत करता सुमया के खिलाफ जो 15 अप्रेल और 16 अप्रेल को बयान दिये हैं वो अफमान जनक बयान है ताकि इसे बड़े प्लानिंग के तहत हुआ है कि किस तरीके से उनकी छवी को खराब किया जाए किस तरीके से इस पूरे माखले में क्रीट सुमया और उनकी पतनी मेधा सुमया को फसाय जाए आपको ये बताते हैं कि संजेह राउत के द्वारा मीरा भयंदर इलाके में सुमया पर 100 करोड रुप्य के सोचाहले घोटाले का आहरोब लगाया किया था जिसके पाद जो एडवोकेट हैं विवेकानन्द कुपता उनके जर्के नीजी शिकायत जो है वो दर्च की गई थी और शिवजिना नेता ने ये आहरोब लगाया था कि मीरा भयंदर नगर निगम द्वारा अपने अधिकार शेत्र में सोचाहियों के निर्मान के लिए आवंटित थन का कथी तोर पर मेथा सुमहिया द्वारा अपने गैस सरकारी संगठन युवपरतिस्थान के माध्यम से दुरुप्योग किया किया है ये तमाम गंफीर आहरोब जो हैं वो संजर राउत की और से लगाये थे तमाम ऐसी अपमानचनक टिपणिया की गई थी जिसको लेकर उसके बाद क्रिट सुमहिया की पत्नी मेधा सुमहिया ने कोट का रुक किया और इस पूरे माधले में संजर राउत के खिलाब ये मानहानी का माधला दर्च करा था जिस पर अब कोट ने संग्यान लिया है और साक्तो पर ये कहा है कि संजर राउत ने जिस तरीके की टिपणिया की है और जो तमाम दस्ताफिच इस पूरे माधले में हमें क्रिट सुमहिया की ओर से प्रवाइड करा हैं जो तमाम और फेर वीटियो जो तबी गई हैं उससे ये जावी सब् Scott की कोशिश ओ जो है वो संजय राउत के जर्य की गई है एक प्लानिंग के जर्खे यह पूरा मावला जो है वो जासने आया है आपको यह बताते हैं कि क्रिट सुबहियां जो की बीजेपी के नेता हैं और पूर्व सांसद भी रह चुके हैं दरसल वो लगातार माहराष्ट में उथावठाक खाले में क्रिट सुमहियां की ओर से शिवञेना के नेताओं की ख्लाब शिकार संदुपर भी बड़े हैं चुकि एक वक्त था जब क्रिट सुमहिया शिवसेना के ही नेता थे और उस वक्त जाहिर तोर पर वो बखोबी तरीके से जानते हैं कि आखिर शिवसेना के अंदूरूनी खेमे में क्या चलता है आखिर किस तरीके से कौन से नेता ने कितने बड़े घोटाले को अंजाफ दिय इन दमाग नेताओं के खिलाफ जो है वो क्रिट सुमहिया की ओर से केंद्रे जाच एजन्सी एडी और साथे इस्थाने प्रिस स्टेशन में शिकार से दर्च कराई है कई माखिले ऐसे हैं जिसमें कहीं न कहीं शिवसेना के लिए मुश्किले कई कुना तक बढ़ चुकी है माखिले जो है वो उधव ठाकरे तक पहुँच रहे हैं जिस तरीके से उधव ठाकरे के साले भी फिलाल फिस्टर चार के माखिले में फसे हुए हैं एडी और आयकर फाक जैसी केंद्रे जाच एजन्सियां लगातार उनके खिलाफ अलग-लग माखिलों में जाच कर रही है वहीं संजयह राउत भी कही न कहीं वजए हुए हैं जब तरीके से उनके जो गरीबि है वो फिलाल वाखो के पीछे है और है आने वाले वक्त में उनकी फैपली पर भी शिक़ा कसा जाता है और कि यहीं वजा रही कि संचया राउत ने टॉयलेट कोटाले का जिक्र यह बड नहीं रुके बलकि तमाव ऐसी अभद्र टिपणिया की गई ऐसे अफमान जनक बयान दिया गए चिसको लेकर कोट का रुक क्रिट स्महिया और उनकी पतनी मिदस्महिया की ओर से क्या है और अब इस पुरे माफले में कोट ने संग्यां लिया है और इस पुरे माफले में आरो मिल करने के लिए की गई है और यहीं वज़ा है कि 4 जुलाई तक संजह रौत को कोट में पेश होना होगा यह साफतोर पर कहा गया है तो आपको भी बताते हैं कि जो मेधा सुमहिया की वकील है विवेकानंद गुपता उनके माथ्यम से जो दायर शिकायत की गई थी जिसमें मेधा सुमहिया ने ये दाफा किया था कि राउत ने उनके और उनके पती के खिलाफ निराधार और पुरी तरह से मानहानी के आरोप लगा हैं इस पुरे माहली में जो दलील उनके वकील की ओर से कोट में दी गई उसमें ये साफतोर पर कहा किया कि आरोप्यों द्वारा नी राउत को नोटिस चारी करके उनके खिलाफ मानखानी के आरोप में भारतिया डंट सहींता की धारा 499 में और 500 के तहत कारवाई शुरू की जाए और इस पूरे माफले पर आप कोट ने संग्यान लिया है आपको यह बता थे कि आई पीसी की धारा 499 में वानहानी से संबंध रखती है जबकि धारा 500 अपरात के लिए सजा का प्रावधान करती है और यह साधरन कारवाद हो सकता है जिसे दो साल तक बढ़ाया चाह सकता है तो ऐसे में जुर्माना या फिर दोनों हो सकते हैं क्या है इस पूरे माफले में संब्धा की मुश्किले कितनी जादा बढ़ चुकी है यह साफ़तों पर इस पूरे माफले में जो शिकायत दर्ज कराई कई है आई पीसी की धारा 400 निन्नात में और साथ ही 500 जो की अपरात के लिए सदा का प्राथान करती है इस पूरे माफले में आखिर कोट आने वाले वक्त में क्या फैसला लेगी क्या संजह राउत को जेर होगी क्या फिर जुर्माने पर संजह राउत छुट जाए है यह आने वाले वक्त में देखना होगा लेकिन फिलाल इतना तैह है कि जिस ट्वालेट खोडाले में संजह राउत ने क्रेट सुम करतिया है आप सेराओ को कोड़ में पेश होना होगा और हो सकता है कि इस पूरे पाहले में संजह रौत को जेल भी हो जाए लाद आपकी इस पूरे पाहले पर क्या राय है ऩरह में जरू लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें इस इस तो हम और पर आई करें